नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे इस नए वीडियो में। इस वीडियो में एक इंट्रोडक्शन हम देखेंगे ऐसे कौन-कौन से नेचर बेस्ड सॉल्यूशन है जिनके थ्रू Carbon credit को अर्न किया जाता है। यह एक इंट्रोडक्टरी वीडियो होगा, इसमें हम जस्ट ब्रीफ में डिस्कस करेंगे ऐसे कौन-कौन से मेन पाँच प्रोजेक्ट्स होते हैं जिनके थ्रू कार्बन को Carbon credit को अर्न किया जाता है। तो सबसे पहला है water management. Mostly water management के अंदर रिवर रिवर और जो फ्लड प्लेन्स होते हैं उनका रजिस्ट्रेशन होता है, जो रिवर बफर्स है उनको क्रिएट किया जाता है और जो वाटर सेंसिटिव फॉरेस्ट होते हैं उसमें वहाँ पे उसका मैनेजमेंट किया जाता है वाटर्स का। तो इससे बेनिफिट नॉर्मली हमको जो वाटर फ्लो होता है उसका वाटर फ्लो स्टेब्लिशमेंट होता है, फ्लड और सॉइल इरोजन है वो कंट्रोल में आता है, बायोडाइवर्सिटी क्रिएट होती है और जो water quality है वो उसको इम्प्रूव कर होती है। तो इससे बेसिकली हम फ्लड और जो ड्रॉट है उसको कंट्रोल करते हैं। जो नेक्स्ट है हमारा फॉरेस्ट्री और फॉरेस्ट। तो इसमें बेसिकली हम जो फॉरेस्ट है उसका प्रोटेक्शन और रिस्टोरेशन वो डिस्कस करेंगे। जो सस्टेनेबल फॉरेस्ट मैनेजमेंट होता है, मतलब हम किस तरीके से फॉरेस्ट से मिलने वाले प्रोडक्ट को और किस तरीके से फॉरेस्ट को हम हमारे करंट लाइफ में किस तरीके से यूज़ करके उसमें डेवलपमेंट कर सकते हैं। और जो जो भी लैंडस्केप रहता है, जो भी जिस तरीके से हम जानते हैं लैंडस्लाइड वाला एरिया रहता है, वहाँ पे किस तरीके से फॉरेस्टेशन लगा के वहाँ की सॉइल को स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। तो बेसिकली हम इससे वाटर फ्लो को कंट्रोल करना, हमारा फ्लड्स को कंट्रोल करना, जो जो डिजीज़ होती है फॉरेस्ट के अंदर उसको कंट्रोल करना, जो स्लोप होता है उसको ज़्यादा स्टेबल करना ट्रीज लगा के, कार्बन को कार्बन को कैप्चर करना और बायोडाइवर्सिटी को इंक्रीज करना, इस तरीके के हम बेसिकली बेनिफिट्स इससे लेते हैं। इनके थ्रू हम Carbon credit को अर्न करते हैं। थर्ड जो है हमारा वो है एग्रीकल्चर। बेसिकली एग्रीकल्चर में हम सॉइल और watermanagement करते हैं, जिससे कि सॉइल की फर्टिलिटी को फर्टिलिटी इंप्रूव इंप्रूव होती है, वाटर की क्वालिटी इंप्रूव होती है और जो उससे कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन वाला जो प्रोसेस है, जो मीथेन को कैप्चर करना है ज़मीन के अंदर ही और जो बायोडाइवर्सिटी को इंक्रीज करना है, ये उसके कुछ एडवांटेजेस हैं। बेसिकली इनसे ब्रॉडली हम वही ड्रॉट, फ्लड और हीट स्ट्रेस जो कि क्रॉप्स में काफ़ी होता है, जिसको फसल जल जाना बोलते हैं, वो कंट्रोल करते हैं। नेक्स्ट जो हमारा है वो है urban areas management. Urban areas management में हम बेसिकली पार्क, फॉरेस्ट और जो ट्रीज़ को लगाना जिससे कि कार्बन कैप्चर में हेल्प मिलती है, और जो ग्रीन बिल्डिंग वाला कॉन्सेप्ट है जिसमें कम से कम हम एनर्जी को कंज्यूम करके हमारा मैक्सिमम लाइट और मैक्सिमम कूलिंग को प्रोवाइड करते हैं। और जो बेसिकली watermanagement वाला हो गया है और जो वेस्ट मैनेजमेंट है, इसके थ्रू भी हम इन प्रोजेक्ट के थ्रू भी हम Carbon credit को अर्न करते हैं। तो अर्बन मैनेजमेंट में इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट करके बेसिकली आप जो कूल जो कूलिंग वाला मीडियम है आपका वो आप जनरेट करते हैं विथ लेस एनर्जी, जिससे कि आपको आपका Carbon Emission कम होता है। आप बेसिकली कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन को इम्प्रूव करते हैं, बायोडाइवर्सिटी को इम्प्रूव करते हैं, जो ह्यूमन हेल्थ है उसको इम्प्रूव करते हैं और जो आपका जो watermanagement के थ्रू आप water quality को इम्प्रूव करते हैं। तो नेक्स्ट है आपका वो है coastal area. तो coastal area में बेसिकली हम जो रिहेबिलिटेशन और रिस्टोरेशन होता है कोस्टल हैबिटाट्स का, जैसे कि हमारा कोरल रीफ्स हो गया है और या फिर जो सराउंडिंग्स एरिया है जहाँ पे जो बीचेस रहते हैं उनके सराउंडिंग्स वाला एरिया है उसको आप रिस्टोरेशन करने वाला काम करते हैं। बेरे जो हमारा आइसलैंड है उसका नरिशमेंट करते हैं, जैसे कि वहाँ पे हमने स्टॉपर्स लगा दिया है, वहाँ पे हमने ट्रीज प्लांटेशन कर दिया है वहाँ के वेजिटेशन के अकॉर्डिंग। जो और जो हमारा है वहाँ पे हम जैसे हमने एनर्जी का सोर्स है हमारा solar हो गया, वो wind हो गया, वो स्टेब्लिश कर दिया, जिससे कि वो एरिया भी आपका कार्बन फ्री होने लग जाता है। तो इस तरीके से जो इस प्रोजेक्ट के थ्रू जो कार्बन जनरेट होता है वो वो आपको यूज़ कर सकते हैं आपको as a carbon credit. Basically इसमें हमको जो फ़ायदा होता है वो जो री जो रिहेबिलिटेशन से जो coastal areas में जो बायोडाइवर्सिटी है वो वापस से उसमें आने लग जाती है, और जो फ्लड्स आते हैं सी लेवल के अप्स एंड डाउन से उनको कंट्रोल करने में थोड़ी हेल्प मिलती है। तो बेसिकली ये पांच मेथड्स है जिनके थ्रू हम nature-based solution के थ्रू हम carbon credit को अर्न करते हैं। इन सबको हम आने वाले वीडियो में डिटेल में देखेंगे। तब तक के लिए थैंक यू।